indian navy me tradesman mate की पोस्ट एक ग्रुप सी लेवल की पोस्ट होती है और यह पोस्ट डिफेंस सिविलियन कैडर के अंतर्गत काम करती है। मतलब इस पोस्ट पर आपको यूनिफॉर्म नहीं मिलती है, आपको सिविल ड्रेस में ही काम करना होता है।
इस पोस्ट पर आपको indian navy की प्रोडक्शन यूनिट में काम करना होता है। मतलब navy में जहां पर भी कोई न्यू सबमरीन बन रही होती है उसकी आपको मेंटेनेंस करनी होती है।
इस पोस्ट पर आपको फाइल ट्रांसफरिंग का काम करना होता है। मतलब आपको indian navy के एक ऑफिस से दूसरे ऑफिस में फाइल्स को ट्रांसफर करना होता है। इस पोस्ट पर आपको navy में जो सीनियर ऑफिसर्स काम करते हैं आपको उनकी काम करने में मदद करनी होती है। इस पोस्ट पर आपको कंप्यूटर की मदद से आपके ऑफिसेज में रोजाना किए जाने वाले काम का एक रिकॉर्ड तैयार करना होता है और उस रिकॉर्ड को अपने सीनियर ऑफिसर्स को देना होता है।
इस पोस्ट पर आपको कंप्यूटर से संबंधित कुछ बेसिक काम भी करने होते हैं, जैसे आपको फोटोकॉपीज करनी होती है, कुछ लेटर्स और डॉक्यूमेंट्स की आपको सेंडिंग और रिसीविंग करनी होती है। इस पोस्ट पर आपकी ड्यूटी जिस भी ऑफिस में लगाई जाती है आपको उस ऑफिस की क्लीनिंग और मेंटेनेंस करनी होती है। इस पोस्ट पर आपको navy के शिप्स में जो पार्क्स होते हैं, जो पेड़ पौधे होते हैं, उनका आपको रख रखाव करना होता है।
इस पोस्ट पर आपको वर्दी नहीं मिलती है क्योंकि ये एक सिविल कैडर के अंतर्गत आने वाली जॉब होती है। इस पोस्ट पर आपको कैंटीन की सुविधा भी मिलती है और आपको मेडिकल facilities भी मिलती है। इस पोस्ट पर आपको आठ घंटे की ड्यूटी करनी होती है। indian navy me tradesman mate की पोस्ट एक सरकारी पोस्ट होती है और इस पोस्ट पर आपको साठ साल की उम्र तक नौकरी करनी होती है।
इस पोस्ट पर आपको लेवल वन पे मैट्रिक्स के अनुसार अठारह हजार रुपये से छप्पन हजार नौ सौ रुपये के बीच में आपको मंथली की सैलरी मिलती है। इस पोस्ट पर आपका प्रमोशन जल्दी से नहीं होता है, लेकिन इसमें आपकी सैलरी हर साल बढ़ती रहती है। दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही था। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।